Abhyaskul classes में आपका स्वागत है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टाइटेनियम के बारे में। बेसिकली न्यूज़पेपर में काफ़ी बार इसके ऊपर आर्टिकल्स आपको देखने को मिले होंगे, जो अगर आप साइंस मैगजीन्स फॉलो कर रहे हो तो उसमें भी इसके ऊपर आर्टिकल्स देखने को मिले होंगे। तो टाइटेनियम के ऊपर देखते हैं। सबसे पहले ये एक ऐसी मेटल है जो जंग नहीं लगने देती। So it is used mostly around salt water. तो ये कहाँ पे यूज होती है? सॉल्ट वाटर के around. It can be use in the desalination plants. इसे डीसैलिनेशन प्लांट्स में यूज कर सकते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है इट रेजिस्ट कोरोजन, तो इसे जंग नहीं लगती। सेकंड है aircraft, being strong and light weight, ये स्ट्रॉन्ग होते हैं और हल्के होते हैं। These are good for the aircraft usage that needed light weight metals. तो ये लाइट वेट मेटल होती है, सो ये एरोप्लेन में भी यूज होती है, एयरक्राफ्ट में। पेंट्स में टाइटेनियम ऑक्साइड यूज होते हैं, तो आपको याद रखना है पेंट्स में क्या यूज होते हैं, टाइटेनियम ऑक्साइड यूज होते हैं। स्टार सफायर, तो expensive gems like star sapphires have titanium in them. इनमें क्या होता है, टाइटेनियम देखने को मिलते हैं हमें सफायर्स में, ठीक है, जो रतन होते हैं ना उनमें। It is as strong as steel, more durable than aluminium. See, ये स्टेटमेंट है जो आपको याद रखनी है कि स्टील जितना स्ट्रॉन्ग है, ये स्टील जितना स्ट्रॉन्ग है, स्टील से आपको दो चीज़ें पता होनी चाहिए कि स्टेनलेस स्टील और निकल स्टील, और उनके कंपोनेंट्स क्या होते हैं। ये जनरल साइंस का क्वेश्चन है कि स्टील के कंपोनेंट्स क्या होते हैं। मोर ड्यूरेबल देन एल्यूमिनियम, जो टाइटेनियम होता है it is more durable than aluminium. How is it produce? From ilmenite. Ilmenite ये भी आपको याद रखनी है, ये और है, किसकी ओर है, ये अयस्क है, किसका, टाइटेनियम का, इल्मेनाइट, ठीक है। उसके बाद only a handful of countries boast of titanium deposit. कुछ मुट्ठी भर देश ही, अ, टाइटेनियम डिपॉजिट्स के बारे में डींगे हाँकते हैं। India is one of them with 21% of the global deposit along its 7000 kilometre coast line. जो इंडिया की कोस्ट लाइन है वो 7000 किलोमीटर कोस्ट लाइन के अराउंड ग्लोब का, वर्ल्ड का 21% टाइटेनियम यहाँ पे है। India's installed capacity is 1%, 75% is met through imports. फिर भी इंडिया ने मतलब कि 1% तो इसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी और 75% ये इंपोर्ट से मिलते हैं। तो टाइटेनियम के बारे में आपको याद क्या क्या रखना है। नंबर 1, मतलब कि इसके यूजेस बहुत ज़्यादा है, हल्की है, जो आप एक परफेक्ट मेटल सोच सकते हो वो चीज़ें हैं, हल्की है, स्ट्रॉन्ग है, लाइट वेट है, टाइटेनियम ऑक्साइड पेंट्स में यूज़ होता है, एक्सपेंसिव जेम्स में ये इसका यूज होता है, ठीक है। स्टील जितनी स्ट्रॉन्ग है और एल्यूमिनियम से ज़्यादा ड्यूरेबल है। इल्मेनाइट से मिलती है, कहाँ से मिलती है ये, इल्मेनाइट से मिलती है। और इंडिया के पास टाइटेनियम की रिजर्व्स है। आपको मिनिमम इतना जरूर याद रखना है कि कोस्टल लाइन के आसपास इंडिया में टाइटेनियम की रिजर्व्स देखने को मिलेंगे। सो, ये सॉल्ट वाटर में यूज होती है, इस पे जंग नहीं लगती। तो ये सारी चीज़ें आपको टाइटेनियम के बारे में पता होनी चाहिए, क्योंकि आपसे एक स्टेटमेंट बन सकती है, क्वेश्चन पेपर में पूछा जा सकते हैं ट्रू या false. Titanium is anti corrosion material metal, it is as strong as steel, ठीक है। तो आपको ट्रू या फॉल्स इसमें करना पड़ेगा। और साथ में एक और लाइन लिख देंगे कि and, uh, India has no deposits of titanium, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगी उस केस में। तो ये सब चीज़ें आपको तीन चार चीज़ें इसके बारे में पता होनी चाहिए।